Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, Bihar Vidhan sabha Sachivalaya जिसमें वेरियस पोस्ट पे एग्जाम नोटिफिकेशन निकला है, तो इसमें बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी है जो बीटीएससी ड्राइवर के लिए एग्जाम दिए थे, तो इसमें भी फॉर्म अप्लाई किए है। और इसका जो फॉर्म अप्लाई करने का लास्ट डेट था वो तेईस जनवरी तक था। तो जिन्होंने फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं तो वो अब ये कन्फ्यूजन में, सर इसका एग्ज़ाम क्या होगा, इसका सिलेबस क्या है, एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, तो ये सब के रिगार्डिंग उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग इसी के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो जिसमें driver, data entry operator, सुरक्षा प्रहरी, उसके बाद कार्यालय परिचारी, ये चार पोस्ट पे नोटिफिके जॉब नोटिफिकेशन निकला था। तो इसका जो फॉर्म लास्ट डेट था तेईस जनवरी था, ये तो बता दिए। और इसमें है जो कि दो पोस्ट है जिसमें डायरेक्ट भर्ती है, ये ड्राइवर और सुरक्षा प्रहरी में। लेकिन बाद बाकी जो डाटा एंट्री ऑपरेटर और कार्यालय परिचारी है, इसके लिए आपको एग्जाम ले लिया जाएगा। तो एग्जाम कैसे लिया जाएगा और इसमें कैसे डायरेक्ट और टर्म एंड कंडीशन क्या है वो हम लोग देखेंगे, और इसमें सिलेबस भी देखेंगे। एग्जाम कब होगा, अगर मान लीजिए ड्राइवर, ड्राइवर के लिए आपको ड्राइविंग टेस्ट होगा, कुछ आपसे व्यवहारिक टेस्ट लिए जाएंगे, तो ये कब लिए जाएंगे, तो इसके रिगार्डिंग हम आप आज हम चर्चा करने वाले। इम्पोर्टेंट है, जो मुद्दा का बात है, जो सभी स्टूडेंट जानना चाह रहे हैं जो अप्लाई किए हैं, सर ये इसमें वेतन कितना मिलेगा, तो इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन दूंगा। तो सबसे पहले हम लोग एक एक करके देखेंगे, ड्राइवर से स्टार्ट करेंगे, डाटा एंट्री जाएंगे, सुरक्षा प्रहरी, उसके बाद कार्यालय। तो ड्राइवर, ड्राइवर का देखिए टोटल पोस्ट बहुत कम था, कितना टोटल नौ। आप बोलिएगा सर विधानसभा में नौ ही ड्राइवर, अब भैया पहले से भी काम कर रहे हैं लेकिन नौ ड्राइवर अभी वहाँ पे चाहिए। अब ये मत सोचिएगा सर जो विधानसभा में ड्राइवर के लिए कौन सी पोस्ट, देखिए विधानसभा के इंटरनल ड्राइवर, ये मत सोचिएगा कि विधायक लोग हैं जो कि अपना खुद का ड्राइवर, मंत्री वगैरह है जो खुद का ड्राइवर रखते हैं, लेकिन ये जो ड्राइवर काम करेंगे जो अंदर में जो गाड़ी चलती है ना उसके लिए, तो इसलिए उसके अंदर ये मत सोचिएगा कि आप मंत्री का गाड़ी चलाइएगा, मुख्यमंत्री का विधानसभा में, ऐसा नहीं है। वो लोग अपना पर्सनल ड्राइवर अलग से हायर करते हैं। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा, ये विधानसभा के ड्राइवर है जो विधानसभा में कुछ गाड़ी रखी जाती है काम के लिए, तो उसके लिए है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए इसमें सबसे पहले वेतन ड्राइवर के लिए बता दूं कि उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ तक है। उसके बाद जो अन्य भत्ते हैं वो भी <coughs> सॉरी आपको दिए जाएंगे, तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इसमें क्या है, टेंथ प्लस और देखिए टेंथ प्लस टेंथ ही केवल टेंथ मांगा था और साथ साथ में एल एम भी या एच एम भी, दोनों में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट यहाँ भी कंफ्यूज थे, sir L M V licence होना चाहिए एच एम भी। तो मैं क्लियर कर दूं, दोनों में से अगर कोई भी आपके पास है तो अप्लाई कर सकते थे कि यानी यानी यहाँ दोनों डिमांड किया था, अगर एक कोई एक है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद सिलेबस का बात बता दें तो सिलेबस में देखिए सबसे पहले चालक के रिक्त पदों की सीधी भर्ती हेतु सर्वप्रथम व्यवहारिक जांच परीक्षा। ये क्या है व्यवहारिक जांच परीक्षा? तो इसी के रिगार्डिंग हम लोग चर्चा करने वाले हैं। और ये व्यवहारिक जांच परीक्षा में सफल अभ्यर्थी को साक्षात्कार के लिए लिया जाएगा। यानी साक्षात्कार बोले तो, तो जी इंटरव्यू, इंटरव्यू में क्या क्या पूछेगा सब बताएंगे, टेंशन मत लीजिए। जिसका जो सौ अंक का होगा। तो व्यवहारिक जांच परीक्षा में आपको क्या क्या किया जाएगा, सबसे पहले वाहन परिचालन की जांच यानी कि ड्राइविंग टेस्ट। उसके बाद यातायात विनियम तथा मोटर वाहन अधिनियम का ज्ञान, कार्बोरेटर प्लग आदि साफ करने की क्षमता। देखिए सबसे पहले ड्राइविंग टेस्ट में अगर आप फेल हो जाइएगा ना तो आपको इससे क से ख पे नहीं भेजा जाएगा, इस समय आपको पूछा जाएगा, एक तरह से मौखिक परीक्षा पूछा जाएगा। तो मौखिक परीक्षा में आपको जवाब देना रहता है, तो जवाब कैसे दीजिएगा तो उसके लिए हम तैयारी करवाएंगे, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखिए Bihar BTSC driver CBT two exam का और इसका इंटरव्यू का, उसमें रिटन एग्जाम है, दोनों का तैयारी हम एक साथ तैयारी स्टार्ट करेंगे, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद कार इंजन का ज्ञान, पेट्रोल डीजल या सीएनजी का चालन या खराबी का पता, ये बेसिक बेसिक मेंटेनेंस का जो वर्क है ना वो आपको पता रहना चाहिए। उसके बाद चक्का, ये तो हो गया। उसके बाद एक चक्का बदलने तथा टायर में ठीक से हवा भरने की योग्यता, ये भी कला आपके पास होना चाहिए। कहाँ तैयारी करवाया जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ड्राइविंग टेस्ट मतलब Study with Crazy Guru के साथ आपको करना है। ओके, उसके बाद घ क्या बोला, या यांत्रिक तथा चालन कौशल की प्रायोगिक जांच। ओके, तो इसमें ये इसके रिगार्डिंग भी आपको यहाँ पे तैयारी करवाया जाएगा। ये जो हंसी का पात्र है, क्यों? क्योंकि देखिए साइकिल चलाने की क्षमता ये भी आपको दिया जाएगा कि आप साइकिल कितना चलाते हैं। तो सर मोटरसाइकिल दिया जाएगा या साइकिल? साइकिल दिया जाएगा। वहाँ पे आपको ये नहीं देखा जाएगा कि साइकिल चला रहे हैं कि नहीं, साइकिल तो सभी चला, यहाँ पे क्लियर लिखा है साइकिल चलाने की क्षमता, आप में कितना क्षमता है वो आपको सर रोड पे चलवाया जाएगा, ऐसा नहीं है, रोड पे भी चलवाया जा सकता है, या हो सकता है कि साइकिलिंग वाली एक जो आती है ना उसमें आपको क्षमता देखा जाएगा, यानी कि एक मिनट में आप कितना स्पीड पैडल मार के कर रहे हैं। तो ये सब की तैयारी यहाँ पे हमारे यहाँ करवाया जाएगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये हो गया, ये ड्राइवर के रिगार्डिंग था। उसके बाद देखिए अब है कार्यालय परिचारी, इसका भी जो वेतन है ये भी टेंथ पे था और इसका जो वेतन है ड्राइवर से कम है अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ तक। ओके, सॉरी, नियमानुसार अन्य भत्ते, अन्य भत्ते भी आपको दिया जाएगा। देखिए ये वेतन है जो कम नहीं है, तो ये ध्यान रखिएगा। ओके, उसके बाद देखिए ये तो हो गया। उसके बाद ये मैट्रिक पे इसका सिलेबस क्या है, तो देखिए परीक्षा की पद्धति, कार्यालय परिचारी के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु परीक्षा जो अभ्यर्थी को साक्षात्कार के लिया जाएगा, जिसका पूर्णांक सौ अंकों का होगा, यानी कि सौ अंकों का। लेकिन देखिए जो इंटरव्यू लिया जाएगा जो उसमें प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा सूची तैयार किया जाएगा। उम्मीदवार की संख्या चालीस हज़ार से अधिक होने पर, अगर मान लीजिए कि उम्मीदवार ऐसे जैसे कम भरेंगे तो चलेगा, लेकिन अगर चालीस हज़ार से अधिक रहेगा ना तो फिर जो एग्जामिनेशन एग्जाम लिया जाएगा और वो क्या होगा, ऑफलाइन एग्जाम होगा, वस्तुनिष्ठ परीक्षा का। तो ध्यान रखिएगा इसका जो नोटिफिकेशन आएगा, अगर चालीस हज़ार से कम रहेगा तो इंटरव्यू लेके क्लियर कर लिया जाएगा, लेकिन अगर इस पोस्ट पे चालीस हज़ार से अधिक अभ्यर्थी अप्लाई कर चुके होंगे तो यहाँ पे ऑफलाइन एग्जाम लिया जाएगा। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है, जो कि नेक्स्ट है अपना डाटा एंट्री ऑपरेटर। तो ये है ट्वेल्थ बेस पे, तो इसका सैलरी भी ज़्यादा, वेतन वेतन भी ज़्यादा रहेगा, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार एक सौ तक, और अन्य भत्ते भी साथ में दिए जाएंगे। ओके, उसके बाद सिलेबस क्या है, तो देखिए इस पे हम क्या करेंगे, एक जो इसमें एग्जाम लिया जाएगा और ओ एम आर मतलब ऑफलाइन एग्जाम लिया जाएगा, जिसमें कि आपका पाठ्यक्रम ये अनुसार दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे सामान्य अध्ययन से पूछा जाएगा, सामान्य विज्ञान से पूछा जाएगा, मानसिक क्षमता एवं जो रीजनिंग है उससे पूछा जाएगा। तो ये सबसे आपको पूछा जाएगा। तो इस पे हम लोग क्या करेंगे, एक स्पेशल वीडियो ले आएंगे। ये वीडियो अगर इसमें हम बताने लगेंगे कि ज़्यादा, देखिए सौ नंबर का सौ अंकों का होगा, एक अंक जो देखिए सौ नंबर का क्वेश्चन होगा, दो घंटे का पेपर होगा, सौ सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। प्रारंभिक परीक्षा कुल चार सौ अंकों की होगी, यानी कि सौ प्रश्न पूछे जाएंगे और एक जो क्वेश्चन रहेगा वो चार नंबर के रहेंगे। यहाँ पर देखिए प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक प्रदान किए जाएंगे और यदि गलत के लिए एक अंक की कटौती, यानी निगेटिव मार्किंग है। ध्यान से रखिएगा, जो ये एग्जाम होगा उसमें निगेटिव मार्किंग रहेगा। ओके, उसके बाद देखिए ये तो हो गया। तो उसके बाद हम सिलेबस पे इस पे स्पेशल चर्चा करेंगे, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम तो इस ये समझ लीजिए कि डाटा एंट्री ऑपरेटर है उसमें एग्जाम लिया जाएगा, सौ क्वेश्चन रहेंगे, चार सौ प्रारंभिक परीक्षा जो होगा सौ क्वेश्चन रहेंगे और सेकेंड परीक्षा क्या रहेगा, तो यहाँ पे आपको सेकेंड परीक्षा में ये रहेगा, मैं बता दूँ आपको कि देखिए।
800 की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति से कंप्यूटर हो, मतलब कि आपको टाइपिंग वगैरह सही आना चाहिए। डाटा एंट्री है तो यहाँ पे तो टाइपिंग का डिमांड रहेगा ही, तो सेकेंड परीक्षा में ये आपसे पूछा जाएगा। लेकिन पर, जो फर्स्ट एग्जाम है उसमें 100 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन 4 नंबर की, यानी कि 400 निगेटिव मार्किंग रहेगा। ओके, उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, अगला हम लोग देखते हैं सुरक्षा प्रहरी। तो इसमें भी आपका इंटरमीडिएट है, लेकिन इसमें क्या है कि फिजिकल आपसे डिमांड किया जाएगा। डाटा एंट्री में आपको टाइपिंग आना चाहिए और इसमें क्या है कि फिजिकल आपका सही रहना चाहिए। पर देखिए पहला तो एग्जाम लेगा ही, एग्जाम में क्या सिलेबस रहेगा, प्रारंभिक परीक्षा होगा ही, लेकिन और ये ऑफलाइन एग्जाम होगा, निगेटिव मार्किंग रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे। देखिए और इसमें 100 अंकों की होगी जिसमें प्रत्येक एक अंक का रहेगा, और जो भाषा अंग्रेजी और हिंदी में रहेगा। अगर अंग्रेजी प्रश्नों के पत्रों में भिन्नता होती है तो प्रश्न ही अंग्रेजी के प्रश्न मान्य होंगे। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। और गणित की प्रश्नों की संख्या इसमें 50 होगी और सामान्य अध्ययन प्रश्नों की संख्या कितनी होगी, 50 होगी। तो 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 नंबर के रहेंगे। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा आप। और उसके बाद आपको फिजिकल के लिए यहाँ पे बुलाया जाएगा, शारीरिक जांच परीक्षा के लिए जो शारीरिक दक्षता है, जो एफिशिएंसी वगैरह है, वो आपसे मतलब 10 गुना अभ्यर्थी से प्रत्येक कोटा से उठाया जाएगा। याद रखिएगा इसमें जो फिजिकल के लिए है, इसमें सबसे ज़्यादा 80 पोस्ट है, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद डाटा ऑपरेटर में कितने थे, 40 थे। उसके बाद देखिए ये जो अपना कार्यालय परिचारी है इसमें कितने थे, 54 थे। और जो ड्राइवर है इसमें कितने थे, इसमें 9 थे। तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये सिलेबस रहा है, अगर कोई डाउट है तो कमेंट में पूछ सकते हैं ये फॉर्म के रिगार्डिंग। और अगर ज़्यादा डाउट है, अगर देखिए इसका डाटा एंट्री का जो प्रारंभिक परीक्षा है और इसका हम लोग कार्यालय परिचारिका इसका हम लोग तैयारी कराएंगे। अगर आपको हमसे जुड़ना है तो ये नंबर दिया जाता है seven five six four eight six four four five five nine.